दोस्तों, मेरा नाम है kumkum binwal और ये वक्त है गोदियों की पोल खोलने का godi giri में। विपक्षी सांसद लगातार बजट सत्र में महँगाई पर चर्चा के लिए हंगामा करते रहे, लेकिन न्यूज चैनल में कोई डिबेट नहीं हुई। विपक्षी सांसदों ने सिलेंडर को माला पहनाकर प्रोटेस्ट की, लेकिन मीडिया में कोई डिबेट नहीं हुई। Congress के कार्यकर्ताओं ने तो पेट्रोल पंप पर पीएम modi और स्मृति ईरानी के पोस्टर चिपका दिए, लेकिन न्यूज चैनल्स में फिर भी कोई डिबेट नहीं हुई। हम सिलेंडर के दामों में विश्वगुरु बन गए, लेकिन न्यूज चैनलों में तब भी कोई डिबेट नहीं हुई। संसद से लेकर मीडिया चैनलों के एंकरों ने महँगाई का खुलेआम तिरस्कार किया और अब अंजना मैडम कह रही हैं कि दरअसल महँगाई के लिए तो विपक्ष जिम्मेदार है जो इस मुद्दे को मुद्दा बना ही नहीं पाई। Congress प्रवक्ता gourav vallabh ने जब पेट्रोल डीजल की महँगाई के मुद्दे पर उन्हीं के शो में, अंजना के शो में Modi Sarkar को घेरना शुरू किया और कहा कि 2014 के बाद Modi Sarkar ने पेट्रोल डीजल पर एक्साइज ड्यूटी से 26 लाख करोड़ से ज्यादा की कमाई अब तक कर ली है, यानी हर परिवार से करीब 1 लाख अतिरिक्त इस सरकार ने केवल पेट्रोल से कमाया है, पेट्रोल के एक्साइज ड्यूटी पर कमाया है। तो बीजेपी प्रवक्ता से ज्यादा दर्द anjana om kashyap को लग गया और सीधे anjana om kashyap ने सवाल दाग दिया gourav vallabh पर कि पहले आप राजस्थान और छत्तीसगढ़ की Congress सरकारों का टैक्स बताइए। अंजना बहन का ज्ञान वर्धन करते हुए Congress प्रवक्ता gourav vallabh ने बताया कि दरअसल राज्य सरकार जो वैट लगाती है ना, वो पेट्रोल डीजल पर केंद्र सरकार की एक्साइज ड्यूटी और पेट्रोल डीजल के बेस प्राइस के आधार पर लगता है। यानी अगर Modi Sarkar petrol डीजल पर एक्साइज ड्यूटी घटा देती है तो राज्य में वैट अपने आप घट जाएगा। आपको बता दें कि देश में डीजल पर सबसे ज्यादा वैट राजस्थान सरकार लेती है और पेट्रोल में सबसे ज्यादा वैट मध्य प्रदेश की सरकार लेती है। gourav vallabh ने पेट्रोल डीजल पर लगने वाले टैक्स पर anjana om kashyap को करारा जवाब दिया तो मैडम ने विपक्ष को कोसना शुरू कर दिया और कहा कि भाई ये तो विपक्ष की नाकामी है ना कि महँगाई को आप लोग मुद्दा नहीं बना पाए। यानी Modi Sarkar से सवाल पूछने की बजाय anjana om kashyap ने विपक्ष को कोसना शुरू कर दिया। जबकि दोस्तों हकीकत आप जानते हैं कि ये मीडिया का काम है कि विपक्ष की आवाज आप बने। मीडिया का ये दायित्व है कि उसको जितनी स्पेस वो सरकार को दे रहा है अपने स्क्रीन पर, अपने अखबारों में, उससे ज्यादा स्पेस विपक्ष को मिले, क्योंकि विपक्ष और मीडिया मिलकर एक मजबूत स्तंभ होते हैं और सरकार को आईना दिखाते हैं। पिछले एक साल से विपक्षी दलों ने महँगाई को लेकर संसद से लेकर सड़क तक लगातार प्रदर्शन किया है। आपने किसी चैनल में, खासतौर पर anjana om kashyap अपने चैनल में बताएँ कि महँगाई के मुद्दे पर उन्होंने पिछले एक साल में कितनी डिबेट की, कितनी बार हल्ला बोला। anjana om kashyap क्या बता पाएँगी कि उनके हल्ला बोल में बेरोजगारी पर कितनी डिबेट हुई?
दोस्तों, न्यूज चैनल्स में ये नया ट्रेंड शुरू हो गया है कि जब भी विपक्षी दल विरोध प्रदर्शन करते हैं उनको ये लोग दिखाते नहीं है, टोटल बॉयकॉट। और उसके बाद जब महंगाई का मुद्दा उठता है, बेरोजगारी का मुद्दा उठता है, तो कहते हैं यार आप तो महंगाई और बेरोजगारी को मुद्दा बनाने में नाकाम रहे। एक हफ्ता, एक हफ्ता अगर ये न्यूज चैनल यूक्रेन और रूस से और पाकिस्तान से हटकर केवल महंगाई पर खबर बना देना तो इस सरकार की होश उड़ जाएंगे, सरकार टेंशन में आ जाएगी। लेकिन हकीकत यह है कि महंगाई और बेरोजगारी अगर आज ज्यादातर पब्लिक के लिए मुद्दा नहीं है तो इसके लिए सबसे बड़ा जिम्मेदार मीडिया है। या तो न्यूज चैनलों पर महंगाई बेरोजगारी पर कोई बात नहीं होती, और जब बात होती है तो कहा जाता है कि महंगाई तो राष्ट्रवादी है और इस महंगाई से तो देश का विकास हो रहा है। अंजना बहन हिम्मत है तो दिखाएं पीएम modi के वो पुराने बयान जब वो महंगाई के मुद्दे पर बड़ी-बड़ी बातें किया करते थे। मुझे तो लगता है कि विपक्ष से ज्यादा आप जैसे एंकर कमजोर हैं जो पीएम modi से सवाल पूछने की बजाय महंगाई के मुद्दे पर विपक्ष सवाल पूछते हैं। अगर देश की जनता के लिए महंगाई कोई मुद्दा नहीं है तो उसके लिए विपक्ष जिम्मेदार है या सरकार जिम्मेदार है? और उससे बड़ा आप जैसे मीडिया चैनल जिम्मेदार हैं, आप जैसे एंकर और आप जैसे एंकरों के शो जिम्मेदार हैं जिसमें पूरे आठ साल से हिंदू, मुसलमान और भारत पाकिस्तान के अलावा कुछ नहीं चला। आप बताइए, लिख के बताइए, अपना आंकड़ा दीजिए कि पिछले आठ साल में कितनी डिबेट आपने महंगाई पर की और बेरोजगारी पर की, और अगर नहीं की तो माफी मांगिए। comment बॉक्स में लिखिएगा जरूर अगर आपको मेरी बात बुरी लगी हो तो। आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं मैं जानना चाहती हूं। और दोस्तों, हमारी आजाद पत्रकारिता को आपका सपोर्ट चाहिए। चैनल को ज्वाइन कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ऐसे ही हमारी ये निडर और निर्भीक आवाज और बुलंद होगी।